बहुत स्वागत, आप देख रहे हैं आपका प्रोग्राम Kahani Kursi Ki. मैं सौरभ आपके साथ, सारे मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं, हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, विजय त्रिवेदी जी, अवधेश कुमार जी, समीर चौगांवकर साहब। हमने बात की जमीयत के दिल्ली के सम्मेलन की, हमने बात की झारखंड के चुनाव में किस तरीके से हिंदुत्व का मुद्दा चल रहा है उसकी। अब आपको हम uttar pradesh की बात बताते हैं। uttar pradesh में स्लोगन वॉर चल रही है, पोस्टर वॉर चल रही है। किसके बीच? अभी तक ये bjp और समाजवादी पार्टी के बीच चल रही थी, अब इसमें बहुजन समाज पार्टी, खुद मायावती जी भी शामिल हो गई हैं। पहले ये जो कुछ नए पोस्टर लगे हैं ये देख लीजिए। योगी जी ने शुरुआत करी थी इस, इस, इस माहौल की, इस दौर की। उन्होंने नारा दिया बटोगे तो कटोगे। मामला बहुत आगे बढ़ गया मोदी जी, और उसके बाद मोदी जी ने कहा एक हो तो सेफ हो। झारखंड में भी यही नारे लग रहे हैं, महाराष्ट्र में ये नारे लग रहे हैं, यूपी में उपचुनाव में ये नारे लग रहे हैं। तो अब इस पर अखिलेश जी ने अपना एक कहा कि कि आ, पी, आ, जुड़ो, हम जुड़ेंगे और जीतेंगे, जुड़ेंगे तो जीतेंगे।
जुड़ेंगे तो जीतेंगे,
अब उससे एक लाइन आगे बढ़कर के वो कह रहे हैं कि मठाधीश पहले बांटेंगे फिर काटेंगे, पीडीए जोड़ेगा और जीतेगा। अब वो सीधे मठाधीश पर आ गए। एक बार पहले भी उन्होंने मठाधीश पर बयान दिया था और कहा था कि मठाधीश और माफिया में ज़्यादा अंतर नहीं होता है। उस वक्त फिर उनको सफाई देनी पड़ी थी अपने बयान पर। लेकिन आज वो खुलकर कह रहे हैं, मठाधीश योगी जी के लिए ही कह रहे हैं कि मठाधीश पहले बांटेंगे फिर काटेंगे और पीडीए जोड़ेगी और जीतेगी। इस पर रिएक्शन आए bjp की तरफ से। केशव प्रसाद मौर्य उप मुख्यमंत्री हैं, राकेश त्रिपाठी प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के। दोनों ने अखिलेश यादव को निशाने पर लिया है, सुनिए।
श्री अखिलेश यादव जी स्वयं गहरे तनाव के दौर से गुजर रहे हैं, क्योंकि यूपी के उपचुनाव में कांग्रेस ने उनका साथ छोड़ दिया है और कांग्रेस ने महाराष्ट्र और झारखंड में समाजवादी पार्टी का साथ छोड़ दिया है, तो इसलिए वो स्वयं तनाव में है। श्री अखिलेश यादव जी जो उपचुनाव हो रहा है उसमें नौ की नौ सीटें हार रहे हैं, इसलिए बौखलाए हैं। लेकिन मैं पूरे विश्वास से कह सकता हूं कि यह 2027 में तीसरी बार भाजपा सरकार की मजबूत नींव डालने का चुनाव है और जनता पूरी तरह से भाजपा को जिताने का मन बना चुकी है।
समाजवादी पार्टी रोज नए नारे, नए होर्डिंग, नए बैनर के साथ मैदान में सामने आ रही है। कंफ्यूज हो गई है, तय नहीं कर पा रही है कि नारा क्या रखें। समाजवादी पार्टी इतनी बौखला गई है कि कैसे जाति मजहब के समीकरणों को साधें, कैसे सबको साथ लेकर के चल सके, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी तो सबको साथ लेकर चलने की बात कर रही है, लेकिन ये कुछ का साथ और अपनों का विकास जो इनकी थ्योरी थी, ये अब तक एमवाई का समीकरण गढ़ने वाले जो पीडीए का समीकरण गढ़ रहे थे, आज इनका पीडीए का नारा डिरेल हो गया है। और इसीलिए रोज नए नए नारे को खोज रहे हैं, नए नए पोस्टर लगा रहे हैं, लेकिन नारों और पोस्टर से भी उनकी चुनावी नैया पार नहीं होने वाली। ये उपचुनाव सभी के सभी सीटों पर बुरी तरह से हारने वाले हैं।
उपचुनाव के नतीजे अब जो भी हों, लेकिन नारों ने जरूर माहौल बना दिया है। अब मठाधीश बांटेंगे और काटेंगे पर आ चुके हैं समाजवादी पार्टी। त्रिपाठी जी।
नहीं, मुझे लगता है कि ये राजनीति उस दौर में चली गई है जिसको हम नाइन्टीज वाली पॉलिटिक्स कह रहे हैं, जो भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी, और अगर लोगों को ध्यान में हो तो वही वो दौर था जब इक्यानवे में कल्याण सिंह की सरकार आ गई थी और उसके बाद मुलायम सिंह यादव को भी अंत में कोई रास्ता नहीं बचा था तो कांशीराम के साथ जाना पड़ा था। बसपा के साथ जाकर समाजवादी पार्टी देख चुकी है, अब दोबारा वो स्थिति है नहीं। भारतीय जनता पार्टी का वोट बैंक पहले से ज्यादा संगठित, पहले से ज्यादा एक हो चुका है। अब ऐसे में अगर ये वाली राजनीति होगी तो जाहिर है अखिलेश यादव शायद थोड़ा सा दूसरी तरफ देख रहे हैं जिसमें बसपा और कांग्रेस वो पूरी तरह से माइनस हो जाए। uttar pradesh में जो कुछ भी बचे वो भाजपा और समाजवादी पार्टी के बीच में हो, ये राजनीति अब चल रही है। और देखिए yogi adityanath का batenge toh katenge, अब ये तो नारा बन गया, अब कोई कुछ भी कह ले, कोई भी कोशिश कर ले, लेकिन अब इसी के इर्द गिर्द सारी राजनीति चल रही है। और फिर वही बात है, आमने सामने लड़ेंगे दो ही रह जाएंगे, बाकी सब साफ हो जाएंगे। क्या ये भी होने वाला है?
नहीं, लेकिन वो अब वो सिर्फ bjp पर नहीं रुक रहे हैं, अब वो सीधे पर्सनल भी हो रहे हैं, मठाधीश।
नहीं, वो इसीलिए हो रहे हैं क्योंकि मठाधीश, हिंदुत्व, अयोध्या, राम मंदिर, ये सब जुड़ा हुआ है। ये कोई अलग से वो yogi adityanath पर एक कोई हमला नहीं कर रहे हैं, ये हमला सीधे सीधे उस हिंदू ब्रांड ऑफ पॉलिटिक्स के ऊपर है जिसको लेकर भारतीय जनता पार्टी आश्वस्त है कि हमको इसमें कोई डेंट नहीं लगने वाला है। उनको लगता है कि यहीं पे हम थोड़ा सा झटका दे सकते हैं। तो मठाधीश पहले भी वो कह चुके थे कि मठाधीश माफिया एक तरह से, अब वो कह रहे हैं। लेकिन मुझे जो लगता है कि ये शायद yogi adityanath को तो नुकसान कतई नहीं करने वाला है, नुकसान उन भाई साहब को करेगा जो इधर दिख नहीं रहे।
लेकिन आपको लग रहा है कि लड़ाई बस इन दोनों के बीच की रह जाएगी, बाकी साफ हो जाएंगे।
बिल्कुल, ये पूरी तरह से वही है। पहले भी कहा जाता था कि मुलायम सिंह यादव और भाजपा जब लड़ते थे, मुलायम सिंह कल्याण सिंह जब लड़, आपस में लड़ते थे तो सबकी राजनीति समाप्त हो जाती थी। आपको याद हो उसी दौर में कांग्रेस गायब हुई और अब थोड़ा सा बेहतर होती हुई दिखी है। तो शायद अखिलेश यादव और उनके सलाहकार कह रहे हैं कि लड़ना तो इसी पर पड़ेगा और यही आपको आगे की राजनीति में बेहतर करेगा।
अब मायावती जी का बयान मैं थोड़ी देर में आपको सुनाऊंगा, पहले इसी पर हम लोग बात कर लें। ये अब जैसा उन्होंने कहा कि अब लड़ाई बस बिल्कुल मतलब बाइपोलर फाइट की तरह यूपी बढ़ रहा है, मानते हैं आप?
बाइपोलर तो 2019 में केवल गठबंधन था इसलिए हो गया। 2022 कंप्लीट बाइपोलर चुनाव था, 2024 बाइपोलर था। अगर कांग्रेस सपा के साथ नहीं होती तो फिर तो कांग्रेस की हालत क्या होती आप जानते ही हैं। मुझे नहीं लगता है कि राहुल गांधी जी अगर सपा से गठबंधन नहीं होता तो वहां चुनाव लड़ने आते। ये भी एक जो सच्चाई है उसका स्वाभाविक है। देखिए, देश धीरे धीरे एक एक आइडियोलॉजिकल, पॉलिटिकल आइडियोलॉजिकल जो है ना पिच पर जा रहा है, बल्कि एक काफी हद तक पहुंचा है। इसीलिए आप देखें कि देश में ही दो धारा बन गई है, तीसरी धारा के लिए देश में जगह बची नहीं है। आप यूपी को देख, और यूपी में तो बहुत सीधा सीधा है, मायावती जी अब फिर से खड़े होने की कोशिश करें, बसपा से जुड़ेंगे तो सुरक्षित रहेंगे, ये बातें आ रही हैं।
अब इस समय जो yogi adityanath जी से नारा शुरू होते हुए प्रधानमंत्री जी के जो गुजरात में उन्होंने कहा है कि एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे, वहां तक पहुंचा है हिमंत विश्व शर्मा, एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे बोल रहे हैं। सभी लोग उस नारे को उठा रहे हैं। आम लोगों के बीच इस समय दो नारे हैं, बटेंगे कटेंगे, एक रहेंगे सेफ रहेंगे, ये दो नारे चले हैं। तो अब उस नारे का मुकाबला करने के लिए उनको आना पड़ रहा है। और मठाधीश नहीं, पहले से भी उन्होंने शुरू करवा दिया था। हालांकि आज वो आज वो बसपा वो, वो जिन्होंने शुरू किया था, स्वामी प्रसाद मौर्य ने, उनके साथ उनके संबंध अच्छे नहीं रहे, बहुत कुछ हो गया, लेकिन वो तो रामचरितमानस से लेके तुलसीदास पर, मठाधीशों पर आक्रमण शुरू कर चुके थे। क्योंकि ये जो पुरानी दौर थी सत्तर के आसपास के साठ के, उसमें यह था कि ब्राह्मणों पर पहले अटैक करो, ब्राह्मणवाद शब्द पर अटैक समाजवादियों ने, कम्युनिस्टों ने शुरू किया, और जितने धर्म से जुड़े हुए प्रतीके थे उनका मजाक उड़ाना, उन पर फिल्में बनना, उसके को लेके पॉलिटिक्स करना, और वो पॉलिटिक्स कुछ दिनों तक सफल रही। bjp ने उस पॉलिटिक्स को ध्वस्त किया और uttar pradesh उसका केंद्र बना राम मंदिर के कारण। तो आज पहुंचते पहुंचते यहां पहुंचा है। पिछले चुनाव में bjp ने समझा कि हमसे भूल हुई और उसमें जो हमको वोट मिले भी उसमें एक बड़ा चंक इसी आइडियोलॉजी का है। तो इसलिए अब उस आइडियोलॉजी को पॉलिटिक्स के दरमियान एक खुलकर ले जाने के अखिलेश जी को पता है कि सीधे मुकाबले में रहेंगे तभी ये वोट मिलने वाला है। अगर थोड़ा भी इस मामले में हम बाएं दाएं हुए तो हो सकता है जो वोट है वो कट जाए, क्योंकि पीडीए कमजोर पीछ है, हिंदुत्व की, हिंदुओं की एकता मजबूत पीछ है। हिंदुओं की एकता से पीडीए पराजित हुई। पीडीए तो मैं समाजवादी पार्टी का जो समीकरण है वो पहले भी पराजित हुई है, फिर आगे भी पराजय की संभावना है।
भाई पीडीए में ये छोड़ दीजिए तो वो भी हिंदू ही हैं।
इसलिए मैं पीडीए शब्द वापस ले लिया, समाजवादी पार्टी का समीकरण मैंने बोला।
ठीक है।
समाजवादी नहीं, देश बड़ा अजीब है, कोई पीडीए की बात कर रहा है तो तो एकता की बात है, समाज की बात है, और हिंदुओं की एकता की बात कर रहा है वो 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 वो, वो एकता विरुद्ध हो गया।
अरे मैंने सर आज एक, एक किसी रिपोर्ट में आरएसएस के हवाले से कुछ लिखा हुआ था, एक स्लोगन जैसा ही है, वो मैं पढ़ा, मैंने मैंने कहा शेयर करूंगा कि आरएसएस के लोगों को लगता है कि अब हिंदुओं का राजनीतिकरण तो हो चुका है, अब राजनीति का हिंदूकरण कह लीजिए या हिंदुत्वकरण कह लीजिए, वो करना बाकी है पूरा।
अभी ग्वालियर में आज कितनी तारीख है? तीन तारीख, चार तारीख तक पाँच दिनों की प्रचारकों की, सेलेक्टेड प्रचारकों की पाँच सौ, साढ़े पाँच विभिन्न क्षेत्रों के, हाँ हाँ विविध क्षेत्र मतलब सहयोगी संगठनों के, बत्तीस संगठनों के पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ प्रचारकों की बैठक हो रही है और उस बैठक में बहुत महत्वपूर्ण काम हुआ है।
विविध क्षेत्र के प्रचारकों, विविध विविध क्षेत्र, संघ के अलावे।
हम्म।
उस बैठक में ये तय किया गया है कि अब संघ के दो हिस्से होते हैं कार्य काम करने के, एक होता है शारीरिक जो शाखाओं में किया जाता है और दूसरा होता है बौद्धिक। अब पूरा का पूरा सिलेबस जिसे कहें आप मोटे तौर पे समझें तो संघ अपना पूरा सिलेबस चेंज कर रहा है और उसने वक्त की ज़रूरत को समझते हुए अब शारीरिक का जो हिस्सा है उसका, एक्सरसाइज का और जो भी प्रैक्टिस का, उसको कम करके बौद्धिक पर फोकस किया है।
ओके।
इसका मतलब है जो आप कह रहे हो कि राजनीति का हिंदूकरण या जो भी जो उनकी विचारधारा है उसकी बौद्धिक वॉरफेयर को एक मजबूत स्थिति में लाया जाए, और इसलिए वो जो विविध क्षेत्र के संगठन हैं उनके साढ़े पाँच सौ प्रचारक इस पर काम कर रहे हैं। मुद्दा यह है कि जो बात हो रही है कि हिंदुओं की एकता और पीडीए की एकता, जब मठाधीश भी बात कर रहे हैं तो मैं हर्ष जी की इस बात से सहमत हूँ कि वो उनका फोकस ही हिंदुत्व के पर अटैक है। मठाधीश से वो फोकस हो जाता है कि योगी जी के नाम आएगा तो समझ में आ जाएगा कि भाई ये बात है, और उस लड़ाई को वो लड़ रहे हैं। और अखिलेश जी को भी ये समझ में आ गया कि इसको uttar pradesh में बचाने के लिए, समाजवादी पार्टी को बचाने के लिए बाईपोलर पॉलिटिक्स की ज़रूरत है। और जिस तरह से साथ देकर कांग्रेस को थोड़ी सी मजबूती मिली या मौका मिला, वो उनके लिए हमेशा ही खतरनाक है। इस पर पहले भी हमने चर्चा की, कांग्रेस बढ़ेगी तो समाजवादी पार्टी को खतरा होगा, तो वो चाहते हैं कि बाईपोलर पॉलिटिक्स हो जाए, उसमें bjp को भी फायदा, कोई कंफ्यूजन नहीं रहता, दो बराबर के दो विरोधी विचारधाराएं हों तो ज़्यादा मजबूती से लड़ाई लड़ी जाती है। और समाजवादी पार्टी बार बार जो ये सत्ताधीश, मठाधीश और कटेंगे बटेंगे इस पर जो कर रही है, और ये भी हमने चर्चा की भाई जुड़ेंगे जीतेंगे और बटेंगे कटेंगे में कोई बड़ा फर्क उस तरह से नहीं है, दोनों एक ही थॉट प्रोसेस को चलाने वाले लोग हैं।
नहीं है।
लेकिन ये पूरे, और मायावती जी को भी अब ये समझ में आ गया कि कहीं ये अखिलेश जी इसको बाइपोलर पॉलिटिक्स पे तो नहीं ले जा रहे, इसलिए वो आज
जी। हाँ, इसीलिए कल
इसमें एक
अचानक
प्रॉपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की उन्होंने।
इसमें एक बात इसमें एक बात और है जिसको हम लोग कम कहते हैं।
जी
समीर जी मारो।
जैसे समाजवादी पार्टी को डर है कि कांग्रेस बड़ी हो गई तो नुकसान होगा, भारतीय जनता पार्टी की भी असली चिंता सपा का बढ़ना कभी नहीं होता। सपा कितनी भी बड़ी होगी वो फिर से वो रिवर्स कर सकती है, लेकिन अगर कांग्रेस गेन कर ले जाए, कांग्रेस uttar pradesh में मजबूत हो जाए, तो भारतीय जनता पार्टी को जमीन हासिल करना
कांग्रेस का मजबूत होती है, मुश्किल होगा।
और बसपा से?
मुश्किल होगा। इसीलिए भाजपा भी चाहती है कि भाजपा और सपा की लड़ाई होती रहे।
और बस, बसपा से कोई डर नहीं लगता भाजपा को।
नहीं, मुझे लगता है बहुजन समाज पार्टी आज की तारीख में उस स्थिति में है नहीं कि किसी को बहुत बड़ा डेंट करे।
बसपा थोड़ा सा कम हो।
अभी तो उनके लिए एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस है।
तो मायावती जी की बात आपको सुनवा देते हैं। वो नारे के बहाने ही ये उन्होंने अपनी बात कही है कि भाई इन दोनों लोगों ने अपना अपना नारा आपको दे दिया है तो हमारा भी सही।
जनता का ध्यान बांटने के लिए अब bjp batenge toh katenge और सपा एंड कंपनी के लोग क्या कह रहे हैं, जुड़ेंगे तो जीतेंगे। इन नारों को प्रचारित करने व इनकी पोस्टरबाजी आदि भी खूब करने में लगी है।
जबकि इन, इनकी हर मामले में रही दोगली सोच व नीतियों को ध्यान में रखकर वास्तव में होना ये चाहिए कि बीएसपी से जुड़ेंगे तो आगे बढ़ेंगे, वह सुरक्षित भी रहेंगे। प्रदेश की जनता को इनके ये हवा हवाई नारों व पोस्टरबाजी आदि के चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पड़ना चाहिए। इसलिए अपनी कमियों की वजह से ही अब bjp के लोग ये नारा लगाकर उपचुनाव में वोट मांग रहे हैं कि batenge toh katenge, ये नारा लगाकर वोट मांग रहे हैं, तथा वही सपा के लोग भी ये नारा लगाकर वोट मांग रहे हैं कि जुड़ेंगे तो जीतेंगे, जबकि इनकी आड़ में ये दोनों पार्टियां यहाँ के लोगों को केवल गुमराह कर रही हैं।
उनका अपना नारा ये है, बसपा से जुड़ेंगे तो आगे बढ़ेंगे और सुरक्षित भी रहेंगे, वो भी आ गई नारे में अब।
सुरक्षित भी रहेंगे।
देखिए, मायावती जी देख रही थी बहुत दिनों से कि भाई मुख्यमंत्री uttar pradesh की yogi adityanath का batenge toh katenge का नारा चल रहा है, उसके जवाब में अखिलेश आ रहा है, और जिस तरीके से yogi adityanath और अखिलेश का युद्ध uttar pradesh में चल रहा है, नौ सीटों को लेके चल रहा है, तो मायावती को लगा कि भाई मुझे सब भूल गए, तो मैं भी बताऊं कि मैं भी मैदान में हूं, मैं भी राजनीति करती हूँ और मेरी भी उपस्थिति है। तो मायावती ने इस संदर्भ में दिया। देखिए, अब uttar pradesh की राजनीति पूरी अखिलेश यादव बनाम yogi adityanath की लड़ाई में बदल गई है, समाजवादी पार्टी बनाम भारतीय जनता पार्टी में बदल गई है। yogi adityanath को भी इस बात का अंदाज नहीं हुआ कि वो जो कहने जा रहे हैं कि batenge toh katenge, वो इतना ज़्यादा नारा चल जाएगा और जनता के बीच इतना मतलब उसकी चर्चा होने लगेगी, प्रधानमंत्री मोदी भी उसका जिक्र करेगा और संघ भी अपने स्तर पर उसको जिक्र करने लगेंगे। कुछ नारे ऐसे होते थे, प्रधानमंत्री का 2014 में चला था चाय पर चर्चा, मोदी है तो मुमकिन है, पता नहीं पड़ता कि उस नारे को कितना, और वही yogi adityanath का जो नारा है कि batenge toh katenge, अब इतना चल चुका है।
हम्म
और समाजवादी पार्टी को इस बात का डर है कि जो yogi adityanath ने कहा है कि batenge toh katenge, अगर यह जनमानस के मन में उतर जाता है और जनमानस इसके ऊपर रिएक्ट करके इस पर भरोसा करके अगर इसके हिसाब से वोटिंग पर चली जाती है तो फिर अखिलेश यादव का क्या होगा। ये अखिलेश यादव जानते हैं कि उनका पीढ़ी एक तरफ धरा रह जाएगा, पूरा एक तरफा वोट भारतीय जनता पार्टी की तरफ चला जाएगा, उनका पूरा पीढ़ी बेअसर हो जाएगा। अब उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती है कि इस नारे को जो योगी yogi adityanath ने जो नारा दिया है, प्रधानमंत्री मोदी जिसे आगे लेकर जा रहे हैं, और पूरे हिंदुस्तान में जो नारे की चर्चा हो रही है उसे कैसे uttar pradesh में बेअसर किया जाए। सबसे बड़ी चिंता अखिलेश यादव की है कि अब जो नौ सीटों पर उपचुनाव हो रहा है इसका असर तो उन्हीं वहां पर दिख जाएगा, इस नारे का असर।
जी।
अगर ये नारा चल जाता है नौ सीटों पर और भारतीय जनता पार्टी अगर वहां अच्छे सीटों पर जीत जाती है, अखिलेश यादव सिर्फ एक दो या तीन सीटों पर बड़ी मुश्किल से अगर जीत पाते हैं, तो यह तय मानना कि 2027 में यह नारा चलेगा। और अब मुझे लग रहा है कि जिस तरीके से इस नारे को लेकर चर्चा हो रही है और जिस तरीके से लगातार सनातन का जिक्र हो रहा है, batenge toh katenge का जिक्र हो रहा है, एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे जिक्र हो रहा है, अब इसी आधार पर 2027 तक मोमेंटम बनाया जाएगा और 2027 का जो चुनाव होगा वो इसी आधार पर होगा, batenge toh katenge या जो अखिलेश यादव कह रहे हैं।
batenge कटेंगे जुड़ेंगे जीतेंगे के बीच एक खबर आपको बता दूं मैं, कानपुर की
लेकिन ये साइकोलॉजिकल वारफेयर के लिए बहुत बड़ा नारा साबित होगा, मैं आपको बता सकता हूँ। बट हाँ, bjp वाला batenge toh katenge, मतलब एक साइकोलॉजिकल वारफेयर होगी जो बहुत प्रेसिपिटेट करेगी सोसाइटी को।
bjp वाला कैसे, मतलब मतलब लोगों के लोगों के जहन में रह जाएगा कहीं ना कहीं।
हाँ, रह जाएगा कहीं ना कहीं इस, और उससे हर जगह वो जुड़ता है किसी ने,
नहीं, और घटनाएं होती हैं तो उससे रिलेट होती हैं। अगर आप ऐसा कुछ होता हुआ दिखेगा कि उसकी वजह से कटता हुआ कुछ दिख रहा है तो फिर वो लगेगा और लगना भी चाहिए।
वो उसको हैमर करेगा, हैमर करेगा।
अच्छा, अरशद मदनी साहब का हमने आपको शुरुआत में एक बयान दिखाया था, उनके उस दिल्ली के प्रोग्राम के कुछ और हिस्से हमारे पास अब पहुंचे हैं। इसमें उन्होंने खुलकर यह कहा है कि राहुल गांधी ने, कांग्रेस पार्टी ने, इंडिया गठबंधन ने जो कहा कि भाई हम सबको साथ लेकर के चलेंगे, हमें उनकी बात पसंद आई और हमने राहुल गांधी का समर्थन किया और वो जीते। तो वो खुलकर कह रहे हैं कि हम तो साथ थे उनके। सुने,
आप इस्लाम और मुसलमान की मुखालफत करें और उसे बर्बाद करें, ये चीज़ नहीं चलेगी। मैं इस सिलसिले के अंदर जो गठबंधन की पॉलिसी है मैं उसको अच्छा समझता हूँ। एक तरफ तो ये किरदार है गवर्नमेंट का जो आपके सामने पेश किया जा रहा है, दूसरी चीज इलेक्शन के ज़माने के अंदर जो इंडिया गठबंधन ने अपना मैनिफेस्टो शाये किया, मेरे पास ये चीज़ पहुंची कि राहुल गांधी जी ने ये कहा है कि हमारी हुकूमत अगर बनेगी तो हम हर अक़लियत को अपने मजहब के ऊपर चलने की आज़ादी देंगे। मैंने उनकी इस बात को कद्र की नज़र से देखा और मैंने ये ऐलान किया कि इस ऐलान के बाद मुसलमान को उस गठबंधन की जिसमें रहकर उसको आज़ादी मिलती है अपने मजहब की, उसको वोट देना अपने मुल्क अपने दीन की हिफाजत के मुरादिफ है। और मुझे बड़ी खुशी है कि सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों ने एकजुट होकर के गठबंधन को वोट दिया और गठबंधन इस तरह से आगे निकला और bjp हार गई।
ये पुरानी बातें याद आ गई। लोकसभा चुनाव के दौरान प्रचार में क्या कहा जाता था, कांग्रेस का मैनिफेस्टो, ये तो मुस्लिम लीग का मैनिफेस्टो है, जिन्ना की आत्मा कांग्रेस पार्टी में घुस गई है। और वो ये कह रहे हैं कि भाई उनका मैनिफेस्टो देखकर ही हमने कहा कि मुसलमानों को अपने धर्म को बचाने के लिए, उसकी आज़ादी बचाने के लिए फ़र्ज है कि आप इसके लिए वोट करिए। त्रिपाठी जी,
नहीं, मुझे लगता है कि आज ये मदनी साहब जो बोल रहे हैं, प्रधानमंत्री ने रैलियों के दौरान जो कहा और उस पर देश के एक बड़े सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल क्लास ने कहा कि देखिए प्राइम मिनिस्टर कम्युनलाइज कर रहे हैं।
यानी अगर मुसलमान कह रहा है कि हम मुसलमान हितों को देखते हुए राहुल गांधी के साथ खड़े हैं तो वो सेकुलरिज्म है। अगर भारतीय जनता पार्टी कह रही कि देखिए मुसलमानों के वोट से ही कांग्रेस ताकतवर हो रही है तो वो कम्युनलिज्म है। और यहां पर जब हम लोग चर्चा कर रहे थे तो वो कागज खूब दिखाया गया था, कांग्रेस का घोषणा पत्र था, बाद में उसको दूसरी तरह से कर दिया था, उसको गायब कर दिया था। उसमें साफ साफ लिखा था कि अल्पसंख्यकों को उनके खान पान, रहन सहन, पहनावे, शैक्षणिक, यानी जितने हैं अलग अलग तरीके से, उन सबको मुसलमानों के आधार पर तैयार किया जाएगा। उसी को लेकर प्रधानमंत्री ने कहा कि ये जो मुस्लिम लीग का घोषणा पत्र था उसी तरह से है। और आज तक किसी पार्टी ने, स्वतंत्र भारत में किसी पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में अलग से अल्पसंख्यकों के लिए खान पान, रहन सहन की बात नहीं की थी। तो आप इसको जरा समझिए। और अब मैं उसको फिर से लेके आता हूं। योगी जी अभी कह रहे हैं batenge toh katenge, मोदी जी कह रहे हैं एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे, दूसरे उत्सव मनाते हैं, संघ कह रहा है कि जब जब भाई भाई में झगड़ा हुआ तो कैसे विपदा आई और कैसे भाई छूटे, मंदिर टूटा, ये सब बताए, धर्म संस्थान खत्म हो गया। अब जरा सोचिए क्या हुआ था। राहुल गांधी मुसलमान मतों को एक कर रहे थे और साथ में क्या चिल्ला रहे थे, जाति गिनेंगे, तुम जाति बताओ, कैसे नहीं करेंगे, कोई रोक नहीं पाएगा। यानी एक तरफ तो आप मुसलमानों के लिए कुछ भी वो करें अपने लिहाज से, शरिया शरीयत तक चले जाएं कोई दिक्कत नहीं, उनके लिए जैसे ही आप समान नागरिक संहिता कहे टूट पड़ते हैं। और दूसरी तरफ ना ना भैया ये तो जाति वाला है, ये जाति वाला है, तुम कौन से जात के हो, तो यही तो batenge toh katenge है। अगर आप इसको कम्युनल नारा समझ रहे हैं तो कम्युनल तो फिर वो भी है जो मुस्लिम लीग का घोषणा पत्र कहते थे, बिल्कुल मजबूत करता है।
ये बयान इस नारे को और मजबूत करता है आपको।
एक तरह से कहें तो तब शायद जिस तरह से अटैक होना चाहिए था वो भारतीय जनता पार्टी नहीं कर पाई। वो कोशिश जरूर किया उन्होंने, लेकिन वो दूसरी तरह से किया, वो नहीं हो पाया। वो उल्टा कर गया कि मुसलमान एकजुट हुआ और कुछ जगहों पर संविधान, आरक्षण, जाति, दलित, ये सब मिलकर उल्टा हो गया। अब शायद उनको समझ में आ रहा है कि नहीं नहीं ये तो हमारे ही खिलाफ गया। और कई लोग जो कहते हैं कि अयोध्या के लोग, काशी के लोग, उनके मन में कष्ट होता है, बुरा लगता है उनको कि अरे हम, हमसे ये गलती हो गई। और उस पर जब अवधेश प्रसाद जिस तरह से बोलते हुए कहते हैं कि अरे ये राम नाम का पटका, ये तो हमारे शुक्ला जी पार्टी लेके चले आए, हमारी तो विचारधारा आप जानते हैं ना, तो फिर उनको और बुरा लगता होगा।
हम्म तो वैसे इस नारे में कुछ नया नहीं है, बस वो बता रहे हैं कि हम तो खुलकर साथ थे कांग्रेस के।
नहीं, वो उनका एक ही है कि हम राजनीति हमारी केवल दीन के लिए है। इसका जो मूल थीम है पहले भी यही था। वो मुसलमानों के मतलब उसके उसके गरीबी दूर हो, फलाना हो, वो बिल्कुल उस उस भाषण में नहीं है। केवल इतना ही है कि हमारे दीन की रक्षा के लिए, दीन के आगे बढ़ने के लिए कांग्रेस का ये विचार है, उसमें हम उसको सपोर्ट कर रहे हैं।
तो यही एक खतरनाक स्थिति होती है, क्योंकि जब आप मजहब के साथ राजनीति को जोड़ते हैं तो संकट पैदा होती है। बाकी किसी भी संगठन को इस देश में किसी पार्टी के साथ जाने और बोलने, उसके साथ काम करने, वोट देने का अधिकार है। यही बात पिछली बार भी हो रही थी कि भाई मस्जिदों से बाकी तरफ से इसको वोट जिहाद बना के कि ये तुम्हारे दीन की रक्षा का सवाल है, ये तुम्हारे दीन की का विषय है, भाजपा को हराना ये दीन का विषय है, अब कांग्रेस को जिताना इनके दीन की रक्षा का विषय हो गया है। ये जमीयत उलमाए हिंद का ये ये मुख्य इसका स्वर है। अब ये देश के लोग तय करेंगे कि भाई कांग्रेस को भी तय करना है कि क्या वाकई वो केवल मुस्लिम दीन की रक्षा के लिए है या वह सेकुलरिज्म की रक्षा के लिए देश में राजनीति कर रही है, क्योंकि उसमें बाकी बाकी चीजों नहीं, उसमें जो बाद में बोले ना वही शब्द पकड़ लीजिए ना, वो सब करते आए कि दीन शब्द पर आ गए हैं।
मजहबी आजादी की रक्षा कहते हैं वो।
बाकी दो बातों पर जो उन्होंने बोला है विजय जी, थोड़ा सा उसको उसमें स्पष्टीकरण आवश्यक है। नहीं ना स्पष्टीकरण कि ये जो विविध क्षेत्र के प्रचारकों की बैठक है चार दिन की, तो वो चूंकि संघ की शाखा का उसमें विषय नहीं होता है, और शारीरिक को ठीक बोल रहे हैं, शारीरिक में परिवर्तन काफी पहले से हुआ है, जो ओटीसी में परिवर्तन हुए हैं, लेकिन ये नहीं है कि शारीरिक छोड़ के कंप्लीट बौद्धिक नैरेटिव पर निश्चित रूप से इनकी बात सही है कि नैरेटिव पर संघ का जोर है।
जी जी।
ये जो है शताब्दी वर्ष में जो पंच परिवर्तन तय हुए हैं ना, उस पंच परिवर्तन को कैसे विविध क्षेत्र के प्रचारक अगले उसको आगे बढ़ाएं उस काम को लेके, क्योंकि वो संघ की शाखा का विस्तार में नहीं शामिल होंगे, लेकिन कुटुंब प्रबोधन है, जो पर्यावरण है, जो स्वदेशी जीवन है, इस सब को वो आगे बढ़ाएंगे।
जी। ठीक है सर।
ये विषय वहां हो रहा है।
मूलतः ग्वालियर में प्रशिक्षण है ये चार।
हाँ, एक।